नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं Nirdosh Kaushik, योग आयुर्वेद से अर्थराइटिस कहाँ होता है कौन कौन सी जगह होता है और उसका क्या नाम होता है, ये मैं आपको बताना चाहती हूँ। तो ये फिजियोथेरेपी की चर्चा चल रही थी, लंबर स्पोडिलेसिस। ये लंबर तथा बर्टिबा में, कमर और हिप में होता है। सर्वाइकल स्पाडिलोसिस ये गर्दन में होता है। पेरीअर्थराइटिस कंधे में होता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस घुटनों में होता है, कार्पोमेटा कार्पल हथेली में होता है, टोसोमेटा टॉर्सल टखने में होता है। और अर्थराइट में हमें कैसी कैसी थेरेपी देनी चाहिए। तो आइस थेरेपी तो हम तुरंत जब चोट लगती है तब देते हैं, हॉट पैक तीन चार दिन की चोट पर देते हैं। और उसके बाद में गांठ और जोड़ों का दर्द दूर करना और उनमें कुछ नरमपन लाना, लचीलापन लाने के लिए हम मोम थेरेपी देते हैं। अब देखिए, घुटने के साइड में यदि दर्द है तो हम वैक्स नहीं दे सकते, साइडों में यदि दर्द है तो वैक्स नहीं देंगे। लंबर सर्वाइकल जब हमें है तो I W D short wave हम दे सकते हैं। एक्सरसाइज थेरेपी जैसे संधि संचालन है, पवन मुक्तासन है, ये इसकी सीरीज वन के आसन रोग के अनुसार हम देंगे। लंबर कमन, भुजंगासन, सलवासन, मकरासन और मरकटासन मरकटासन, ये चार आसन आप लंबर कमर में देंगे। घुटने या एल्बो में आपके कोई समस्या है तो अंगुल्य नमन और गुल्फ नमन। और इस बीच में मित्रों मैं बताना चाहूं कि मैंने ये आसन अपनी वीडियोस में पहले डाल चुके हैं, एक एक करके कमर के, ये सारे हाथों के, पैरों के, कंधों के, शोल्डर के, सब कुछ मैंने ये डाल रखा है। और कंधे की एक्सरसाइज भी करेंगे, एक्सटेंशन एबडक्शन भी करेंगे, जिनको मैं चित्रों के माध्यम से आपको बताना चाहूंगी। और एक्सटेंशन करेंगे, रोटेशन भी करेंगे। और ये सामने मुंह करके आप खड़े होकर दीवार के सहारे धीरे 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 हाथ चलाएं, ये भी एक प्रकार की एक्सरसाइज है। घुटने के नीचे उसके आसपास क्या है, गोल और पतला छोटा मसंद लगा सकते हैं। मसंद तकिया उसको दबाएंगे, घुटने के नीचे लगा के उसको ऐसे पुशअप करेंगे, ये मैं आपको बताऊंगी। गुल्फ नमन करेंगे, जानू नमन करेंगे और ये एबिडक्शन एबडक्शन उठाएंगे, फिर नीचे करेंगे। ये बिल्कुल मैंने पूरा आपको दिखाया है। इससे हमारी संधियों में गति होती है। ये सब हमारे चित्र हैं। हाथ का एक्सटेंशन करना है, फ्लेक्शन करना है, या हाथ हमारी इसमें इधर ले जाना है, इधर ले जाना है। कंधे के जोड़ को ऐसे हाथ को उठाना है, ऐसे करना है। ये चित्र के माध्यम से मैंने बहुत इजीली समझाने की कोशिश की है, हो सकता है आपको समझ में भी आ रहे हों। ये सब करना है अपनी एबडक्शन ये है। इसके बाद में नी का फ्लेक्शन करना है, सबट्रैक्शन करना है, घुटनों के जोड़ों के लिए ऊपर ले जाना है, नीचे ले। ये तीर दर्शा रहे हैं कि ऐसे ले जाना है, फिर ऐसे ले जाए। सरकमडक्शन ये शोल्डर के जोड़ों के लिए है, ऐसे करके धीरे यूँ ले जाएँगे, फिर यूँ लाएँगे, ऐसे ले जाएँगे, फिर ऐसे ले जाएँगे, साथ को एक एक करके करेंगे। और जब आपको आ जाए तो दोनों हाथों से भी एक साथ कर सकते हैं। तो ये है हमारा। अब मिडल रोटेशन कैसे करनी है? अभी धीरे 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 हाथ को ऐसे रखना है इतना। उसके बाद में ये शोल्डर रोटेशन करनी है हमने, और उसके बाद में सरकमडक्शन हाथ के लिए पहले यूँ नीचे ले आएँगे, फिर ऊपर, ऐसे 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 ऐसे। ये मैंने आसनों के थ्रू पहले आपको सारा कुछ बताया है। एबडक्शन, एक्सट्रैक्शन, ये हमारा हाथ है, एबडक्शन इस तरह से करेंगे। ये प्रक्रिया यदि आप चाहेंगे तो मुझे बताएँ, तो मैं निश्चित रूप से आपको फिर दोबारा से बताऊँगी। ये है, ये सुपरनेट, ब्रोनेट, इनको ऐसे करना है, हाथ को इधर उधर करके, ऐसे करके, ऐसे करके सुपरनेट करना है। फ्लेक्शन है, ये एबडक्शन, एबडक्शन, ये सारे, ये सभी चित्रों के माध्यम से मैंने आपको बताया है, तो आप निश्चित रूप से इसका लाभ उठाएँगे। धन्यवाद। आज की श्रृंखला में इतना ही, कल फिर मिलते हैं। आपको पसंद आए तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।